तो ये देखो प्यारे बच्चों, ये एक अच्छा सा सवाल है और ये भी बच्चे डाउट में लेके आते हैं वेव ऑप्टिक्स के, उनको थोड़ा सा इसमें समझने में क्या दिक्कत होती है वो मैं कोशिश करता हूँ तुम्हें समझाने का कि Young's double slit experiment है और ये एक स्टैंडर्ड सेटअप है, ये स्लिट एस वन है और ये स्लिट एस टू है, ठीक है, और इनके बीच का सेपरेशन डी है और यहाँ पर अपना कुछ स्क्रीन लगा हुआ है, ठीक है ना, थोड़ा सा ये कर्व हो गया, तो यहाँ से ये जो सीधी लाइन है ये स्क्रीन है, तो ये डी ये भी दिया हुआ है, स्मॉल डी कैपिटल डी ये सब दिया हुआ है। यहाँ से जो लाइट यूज हो रही वेवलेंथ, मान लो पॉइंट पी पे यहाँ स्लिट एस वन से एक लाइट रह गई और स्लिट एस टू से दूसरी वाली गई और पॉइंट पी पर सुपर पोजीशन हुआ। और ये कहते हैं कि जो अलग ये एक्सपेरिमेंट दो बार हो रहा है, एक बार मैं वेवलेंथ लैम्डा वन के साथ कर रहा हूँ और एक बार मैं लैम्डा टू के साथ कर रहा हूँ, एक बार मैं लैम्डा वन लगाया, एक बार मैं लैम्डा टू लगाया। तो ये कहते हैं what minimum distance from the central maxima to, यहाँ से जो सेंट्रल मैक्सिमा ओ से है उससे ऊपर जाओ, मिनिमम डिस्टेंस, ठीक है ना, वाई कितना मिनिमम हो कि जो है start from minimum that fringe, bright fringe from one interference coincide with the bright fringe from other, ठीक है। अब देखो फर्स्ट टाइम, ऐसे तो बहुत बार होगा कोइंसाइड, लेकिन वाई मिनिमम मतलब फर्स्ट टाइम, इसके आगे भी कोइंसाइड होगा कि पहले वाले में जब पहली बार लैम्डा वन के साथ एक्सपेरिमेंट किए थे, लैम्डा वन के साथ बारह हज़ार तुम लगाए थे एंगस्ट्रॉन, तो कुछ ब्राइट फ्रिंज पी पे बना होगा। फिर लैम्डा टू लगाए, कितना लगाए, दस हज़ार लगा दिए, तो ये हो सकता है कि पॉइंट पी पे ही इसी का ब्राइट कोइंसाइड हो गया होगा, ठीक है। तो ये कोइंसाइड जो एक दूसरे के ऊपर बन रहे हैं तो वो वाई का मिनिमम डिस्टेंस निकालो, मतलब एक दूसरे के ऊपर, यहाँ पे मान लो ब्राइट वाला आ गया पहले वाले के साथ, इसको मैं ग्रीन कलर से बना देता हूँ, लेकिन इसी के ऊपर जो है, अब इसी के ऊपर, ठीक है, हो सकता है इसी के ऊपर जो है वो दूसरे वाले का आ जाए, ठीक है, और लैम्डा वन जो है और लैम्डा टू का ब्राइट फ्रिंज यहाँ पे आ जाए। तो हो सकता है कि पहले केस का तीसरा और दूसरे केस का आ, चौथा, ऐसा कुछ कोइंसाइड हो सकता, और इसके आगे भी होगा भाई, इसके आगे भी होगा कोइंसाइड, ठीक है। तो लेकिन हमें उसके आगे नहीं सोचना, सिर्फ वाई की फर्स्ट टाइम कोइंसाइड मिनिमम निकालना है। क्वेश्चन समझ में आ गया। तो क्वेश्चन अगर समझ में आ गया तो सबसे पहले तुम्हें ये निकालना पड़ेगा कि मैक्सिमा वाई की जनरल इक्वेशन क्या होती है मैक्सिमा के लिए। अगर डायरेक्ट फार्मूला याद है तो डायरेक्ट लिख दो, नहीं तो जैसे मैं करता हूँ वैसे करो। पाथ डिफरेंस तो याद करना ही पड़ेगा, इन दोनों में path difference is equal to Y small d capital D, this path difference is equal to even multiple of lambda by two for constructive bright के लिए, ठीक है, फॉर ब्राइट फ्रिंज के लिए या कंस्ट्रक्टिव के लिए ये वाली होल्ड होगा। तो y in general equation N lambda capital D divided by small d, ठीक है ना, N lambda capital D, this is the general location of bright fringe. और जब हम वेवलेंथ लैम्डा, तो केस फर्स्ट में अगर मैं देखूं तो केस फर्स्ट में जो y है, y इन दोनों केस के लिए सेम है, ठीक है, सेम है y, तो y is equal to यहाँ से टू है और यहाँ से मान लो पहले वाले केस के लिए एन वन और लैम्डा वन और d और स्मॉल d इन दोनों में सेम है, क्वाइंसाइड हुआ केस टू का, केस टू के लिए जब लगाओगे यही, तो केस टू के लिए भी y तो टू सेम है और उसका दूसरा क्वाइंसाइड हुआ, मतलब इसका तीसरा होगा तो इसका चौथा, ऐसा कुछ, lambda two capital D upon small d. अब ये कह रहा है कि इन दोनों इक्वेशन को मैं इक्वेट कर दूं तो मुझे एक अच्छा सा इक्वेशन दिखने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ से N one N one lambda one is equal to N two lambda two, मतलब यहाँ से N one upon N two की जो वैल्यू मिल जाएगी बच्चों वो lambda two upon lambda one के इक्वल हो जाएगी। और लैम्डा टू यहाँ से दिया हुआ है, लैम्डा टू कितना है, दस हज़ार है, टेन थाउजेंड यहाँ पर है, ठीक है, और ये जो है वो बारह हज़ार है, ठीक है ना। तो ये तीन जीरो यहाँ से ख़त्म हो गया, दैट इज यहाँ फाइव बाई सिक्स। अब देखो फाइव बाई सिक्स जो है वो मिनिमम फ्रैक्शन है, ठीक है, मिनिमम फ्रैक्शन है, इससे और ज़्यादा फ्रैक्शनल मिनिमाइज नहीं किया जा सकता फ्रैक्शन में, ठीक है, लेकिन बढ़ाया जा सकता है। अगर मैं दो से मल्टीप्लाई कर दूं तो N one upon N two की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी टेन बाई ट्वेल्व, और अगर मैं तीन से मल्टीप्लाई कर दूं तो N one upon N two की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी फिफ्टीन अपान एट्टीन। इस तरह से dot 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 infinity possibility है थ्योरेटिकली, जहाँ क्वाइंसाइड पॉसिबल है, इस कंडीशन होल्ड हो सकता है, ठीक है। तो चलो अब बात करते हैं फर्स्ट मिनिमा के लिए। तो y मिनिमम मिनिमम होगी जिसकी टू है, तो उस वक्त फ्रैक्शन मिनिमम है, तो एन वन की वैल्यू कितनी होगी, तो एन वन की वैल्यू फाइव है, एन वन की वैल्यू फाइव है और एन टू की वैल्यू अपना सिक्स है। ये फर्स्ट मिनिमा के लिए हमने निकाल लिया कि फर्स्ट जब एक्सपेरिमेंट हुआ था उसका फिफ्थ ब्राइट और सेकेंड जब तुम लैम्डा टू यूज किए उसका सिक्स ब्राइट फ्रिंज पहली बार जो है दो से दो सेंटीमीटर के ऊपर आके क्वाइंसाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो अब करना क्या, क्या निकालना था बोलो, आ, क्या निकालना था, what minimum distance from the bright fringe, हाँ पैटर्न क्वाइंसाइड, हाँ मिनिमम, वो जो मिनिमम डिस्टेंस है स्लिट विड्थ, नहीं नहीं ये देखना, ये दिया नहीं था, ये यहाँ से एक लिटिल मिस्टेक हुआ है, टू नहीं था, ये जनरल डिस्टेंस वाई था, ठीक है, वो मैं तुम्हें समझाने के लिए टू ले लिया था। तो y हमें निकालना, तो y निकालने के लिए आप दोनों इक्वेशन से y निकाल सकते हो। देखो ये पहले, ये पहला वाला जो इक्वेशन है, देखो मैं जब समझाता हूँ क्वेश्चन तो मैं ये कोशिश करता हूँ कि आपको एक ही क्वेश्चन ढंग से समझ में आए तो पूरा कर लोगे।
इसमें फर्स्ट वाले में या सेकंड वाले में दोनों y की वैल्यू सेम है, तो इन दोनों में से किसी का भी यूज कर लोगे तो y की वैल्यू आ जाएगी। तो अगर मैं पहले वाले का ही यूज कर लूँ, ठीक है, मतलब y y y जो है वो सेम है, तो y one is equal to N one lambda one D upon small d, या दूसरा जो वाई टू यूज कर लो वो आ जाएगा N two lambda two D upon small d, दोनों से सेम वैल्यू मिलेगी। तो y one is equal to N one is equal to five है और लैम्डा टू यहाँ से बारह हज़ार यूज कर लिए, ठीक है, और डी यहाँ दिया हुआ प्यारे बच्चों, कैपिटल डी कितना देखो, स्लिट टू मिलीमीटर है और कैपिटल डी जो है at what minimum distance from the central maximum on screen two metre away, तो टू मीटर अवे यहाँ से स्क्रीन है, तो कैपिटल डी यहाँ से टू है और यहाँ से capital D small D two millimetre है, टू मिलीमीटर टेन की पावर माइनस है, तो इसको सॉल्व कर लो ना, ये टू ने टू को ख़त्म कर दिया और ये ट्वेल्व मल्टीप्लाइड बाई फाइव सिक्सटी और यहाँ से सिक्सटी और ये एंगस्ट्रॉन था टेन की पावर माइनस टेन था, तो सिक्सटी इंटू टेन की पावर माइनस टेन और टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है, तो ये सिक्स इंटू टेन की power minus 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 plus हो गया ना, ये प्लस फोर, तो ये आ जाएगा माइनस, ये थ्री ऊपर गया ना तो ये फोर, तो माइनस सिक्स, तो टेन की पावर माइनस सिक्स सोल्यूशन किसमें दिया है एक बार देखो तो, सोल्यूशन मिलीमीटर में सेंटीमीटर सब में है। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे तो एक हाँ यहाँ पे देखोगे तो यहाँ से चार जीरो था टेन की power minus six into ten की पावर थ्री, देखना यहाँ पे कैलकुलेशन में तीन जीरो यहाँ से आया, एक जीरो मल्टीप्लाई, तो ये टेन की पावर माइनस सिक्स है और ये सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री आएगा, मतलब यहाँ सिक्स मिलीमीटर जो है फाइनल सोल्यूशन है, तो सिक्स मिलीमीटर है इसमें, तो डी ऑप्शन अपना मैच कर जाता। आई होप कि आपको बेहतर तरीके से मैं समझा दिया हूँ, ठीक है, मज़ा आ गया होगा। Thank you.